हाटपिपलिया विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव में कांग्रेस नेता तंवरसिंह चौहान ने अपनी सक्रियता का भंवर दिखाया है। इसी कड़ी में अब वो गांव-गांव में चौपाल लगाकर पार्टी की जीत का मंत्र तैयार कर रहे हैं। एमपी न्यूज से खास बातचीत में चौहान ने किसानों को साथ लेकर बड़ी जीत का दावा पेश किया है। देखिए ये खास बातचीत।
वर्तमान में मध्य प्रदेश जहां एक और कोरोना के कहर से जंग लड़ रहा है, ऐसे में वर्तमान दौर में ही राजनीतिक दलों को एक बड़ी अग्नि परीक्षा देनी है और ये अग्नि परीक्षा है उपचुनाव की। जी हां, मध्य प्रदेश में 24 ऐसी विधानसभा सीटें हैं जहां पर कांग्रेस हो या भारतीय जनता पार्टी, दोनों को अग्नि परीक्षा का सामना करना है। ऐसे में सबसे बड़ा चुनाव है चेहरों का, चाहे कांग्रेस की बात करें या भारतीय जनता पार्टी की, किन चेहरों को आगे लगकर वो चुनाव लड़ती हैं और किन मुद्दों के आधार पर जनता के घरों तक दस्तक देती हैं, ये सबसे बड़ा सवाल है। ऐसे में मध्य प्रदेश की हाटपिपलिया विधानसभा सीट की बात करें तो ये राजनीतिक मायनों में सबसे हॉट विधानसभा मानी जा रही है। सबसे बड़ा वर्ग यानी कि किसान वर्ग इस विधानसभा से आता है और कई ऐसे मुद्दे हैं जो कि सीधे तौर पर जनता से सरोकार भी रखते हैं। हाटपिपलिया विधानसभा सीट से कांग्रेस की तरफ से एक उभरता हुआ चेहरा है, एक उभरता हुआ नाम है तंवरसिंह चौहान का। मध्य प्रदेश दुग्ध महासंघ के वो अध्यक्ष तो हैं ही, साथ ही साथ कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता भी हैं और लगातार पार्टी के प्रति उनकी निष्ठा भी मध्य प्रदेश की सियासत में देखने को मिली है। किन मुद्दों के आधार पर उनकी दावेदारी है और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath के आखिर क्यों वो मनपसंद नेता हैं, सीधी उनसे बात करते हैं। आज एमपी न्यूज के न्यूज रूम में हमारे साथ वो खुद मौजूद हैं। तंवर सिंह जी, सबसे पहला सवाल, क्या दावा है आपका हाटपिपलिया विधानसभा सीट से, क्योंकि आप हाटपिपलिया का दिल कहे जाने वाले राजौरा से आते हैं और जब दिल जीत लिया तो क्या पूरी विधानसभा जीतने का दावा भी आप करते हैं?
आने वाले उपचुनाव में मध्य प्रदेश के 24 उपचुनाव होने जा रहे हैं। यहाँ से हाटपिपलिया विधानसभा क्षेत्र भी है जहाँ पर उपचुनाव होने जा रहे हैं। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, हाटपिपलिया के मध्य मेरा गांव राजौदा आता है। मैं विगत 30-35 वर्षों से मेरा परिवार कांग्रेस की सेवा करता आ रहा है एवं किसानों से जुड़ा हुआ परिवार है। सीधे सीधे हम दुग्ध व्यवसाय से जुड़े हुए हैं, खेती किसानी से जुड़े हुए हैं। हम हमारे दिल में खेती किसानी की रब रब में बसता है। आने वाले समय में जब चुनाव हो रहा है, हमें हमारी पार्टी की ओर से यदि टिकट मिलता है तो मैं किसानों की उन्नति के लिए नित निरंतर नए प्रयास करूंगा। उनकी उन्नति के लिए जैसे मुझे दुग्ध महासंघ का अध्यक्ष बना था, तत्काल मुझे मैंने किसानों की उन्नति के लिए 50 पैसे प्रति फैट के हिसाब से यानी 4 से 5 रुपए प्रति लीटर की बढ़ोतरी आदरणीय Kamalnath जी के नेतृत्व में की थी। जैसे ही हमारी सरकार कुछ षड्यंत्रकारी विधायकों के द्वारा गिराई गई, तत्काल आज की तारीख में भाव दुग्ध संघ के 6 रुपये प्रति फैट है एवं प्राइवेट दुग्ध व्यापारी 5 रुपये प्रति फैट ले रहे हैं, जिससे किसानों का शोषण हो रहा है।
उसी प्रकार गेहूं का मुद्दा है। गेहूं में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री वर्तमान में जो शिवराज सिंह जी है, ये इनकी सरकार नहीं थी, जब कहते थे कि आने वाले समय में यदि मेरी सरकार रहेगी, मैं मुख्यमंत्री रहूंगा तो मैं किसानों का एक एक दाना खरीदूंगा एवं गेहूं के तो क्या मिट्टी भी इक्कीस सौ रुपये खरीदूंगा। इन्होंने तो गेहूं खरीदने में किसानों को काफ़ी परेशानी आ रही है। आठ से आप पंद्रह दिन तक किसानों की लाइनें लंबी लंबी लगी हुई है और किसान में त्राहिमाम मच गई है और इन लोगों ने हमारे किसानों के साथ काफ़ी छल किया गया है। कई के एस एम एच नहीं छोड़े गए और आज तक उनके गेहूं तुलना शेष रह गए हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करना चाहता हूं कि जो किसान शेष रह गए हैं उनके गेहूं खरीदे और उन किसानों की उन्नति कर उनके हाथ मजबूत करें।
जी तंवर सिंह जी, दावे की अगर हम बात करें तो पूर्व की बात करें तो यहाँ से कांग्रेस के ही एमएलए रहे मनोज चौधरी, जिन्होंने अब कांग्रेस का दामन छोड़ दिया, बीजेपी में चले गए। ऐसे में उनकी इस उन सीट पर दावेदारी जब बीजेपी से होगी तो कितनी बड़ी चुनौती ये कांग्रेस पार्टी के लिए आपको नजर आती है? और यदि कांग्रेस पार्टी और मध्य प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष Kamalnath आपको टिकट दें तो वो क्यों टिकट दें आप?
आने वाले समय में आपने कहा कि वो उधर बीजेपी में चले गए हैं, चले जाएं, यह कांग्रेस बहुत बड़ा समुद्र है, यहाँ पर लोग आते रहते हैं जाते रहते हैं। हमारे कांग्रेस का प्रत्येक सिपाही कोई भी उनके साथ नहीं जाएगा और आने वाले समय में कांग्रेस के उम्मीदवार को जो अभी बारह हजार से जीताया था उसे अधिक वोटों से विजयी बनाएगा, क्योंकि कांग्रेस के लोग किसान का वर्ग है, गरीब वर्ग है, यह कांग्रेस में आस्था और विश्वास रखता है। आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश में जो अभी वर्तमान पूरे मध्य प्रदेश में जो चुने हुए विधायक हैं उसमें से आप अधिकतर ग्रामीण क्षेत्र के विधायक ही चुने गए हैं, शहरों से हमारे विधायक कम आए हैं। तो आने वाले समय में यह सरकार किसानों की सरकार रहेगी। हमारे कांग्रेस के मुख्य आदरणीय Kamalnath जी ने किसानों की सरकार के किसान का कर्जा माफ मुख्य मुद्दा रहा था और आगे भी रहेगा। हमने पचास हजार से लेकर एक लाख रुपए तक के कर्ज माफ किए हैं और एक से डेढ़ लाख रुपए तक के किए हैं और नई स्कीम के तहत हमने जून से दो लाख रुपए तक कर्ज माफ करने की व्यूह रचना बना ली थी, किंतु इस बीच षड्यंत्रकारी विधायकों ने हमारी सरकार गिरा दी और यदि उपचुनाव होता है और हमारी सरकार बनेगी, हम वापस दो लाख तक जो शेष किसान रह गए उनके कर्ज माफ करेंगे।
लेकिन यहाँ पर सवाल ये भी है कि कांग्रेस पार्टी किसानों की कर्ज माफी उस हद तक नहीं कर पाई जैसी जनता की या किसानों की अपेक्षाएं थी। ऐसे आरोप भारतीय जनता पार्टी भी लगाती है। जिस बेरोजगारी भत्ते की बात कांग्रेस पार्टी ने की थी वो Kamalnath सरकार पूरी नहीं कर पाई। शायद यही वजह थी कि जो तमाम 22 विधायक थे ज्योतिरादित्य सिंधिया के नेतृत्व में बीजेपी में चले गए, क्योंकि उनकी सरकार में उनकी ही सुनवाई नहीं होती। तो ये कितना चुनौतीपूर्ण हालात आपको नजर आते हैं?
नहीं, ये कहना गलत है साहब। हमारे क्षेत्र के विधायक कहते थे कि हमारे रोड स्वीकृत नहीं हुए हैं और अन्य काम स्वीकृत नहीं हुए हैं। हमारे प्रदेश के मुखिया आदरणीय Kamalnath जी और हमारे प्रदेश के मंत्री माननीय सज्जन सिंह वर्मा जो पीडब्ल्यूडी मंत्री थे, उन्होंने देवास से हाटपिपलिया के बीच की जो बरोठा फाटा से चापड़ा तक की है सड़क तत्काल स्वीकृत की, उसके टेंडर लगवाए और अब काम चालू कर दिया। और इन बहरूपिये जो हमारे चले गए भाई लोग, उसका भूमि पूजन भी करिया है, क्योंकि विगत भारतीय जनता पार्टी की 10 साल की सरकार में थी, यहाँ हाटपिपलिया में कोई सड़कें स्वीकृत नहीं हो गई। हमारी सरकार वापस पुनः आएगी, हमारे क्षेत्र के विकास के लिए मैं सड़कों का निर्माण करेंगे, उद्योगों का निर्माण करेंगे एवं बेरोजगारी का जो आपने मुद्दा बताया है, हम उन बेरोजगार भाइयों की मदद करते हुए उनके हाथ मजबूत करेंगे और उनको बेरोजगारी भत्ता दिलावेंगे।
अच्छा चौहान साहब, एक बात बताइए कि ये ऐसी विधानसभा है जहां से बड़ी तादाद में किसान वर्ग आता है, ऐसे में किसानों के दर्द पर मलहम लगाने के लिए क्या आपको लगता है इस चुनावी दौर में, इस चुनावी मौसम में कई ऐसे वादे हैं या कई ऐसे संकल्प हैं जो कि लेना बहुत ज़रूरी है? क्या आपके जहन में भी कुछ ऐसे वादे हैं, कुछ ऐसे इरादे हैं जो लगता है कि किसान भाइयों तक पहुंचे ताकि सही मायनों में वो सही परीक्षा में सही चयन कर पाएँ?
आपने बहुत अच्छी बात की। मैं भी किसान हूँ, किसान से जुड़ा हुआ हूँ। अभी हाटपिपलिया क्षेत्र में आप जाएंगे या आपकी टीम जाएगी तो पता करना, एक एक किसान के घर दस पाँच पाँच दस दस हजार बोरियां प्याज की भरी हुई है। तीन माह पहले ही प्याज के भाव बीस से तीस रुपए के लिए थोक में थे, आज पाँच से सात रुपए, तीन रुपए, चार रुपए। किसान बुरी तरह रो रहा है। लहसुन के भाव पिट चुके हैं, सोयाबीन के भाव पैंतालीस सौ रुपए थे, गेहूं के भाव चौबीस सौ रुपए थे, आज पंद्रह सत्रह सौ रुपए हैं। तो हमारा जो किसान है व्यथित है, परेशान हो रहा है। आने वाले समय में हमारी सरकार बनेगी, हम उस व्यवस्था को हल करते हुए तत्काल किसानों की तरफ जो भाव है, दूध का भाव ही देख लें आप, दूध का भाव भी आज बीस पच्चीस रुपए लीटर है थोक में, पांच से छह रुपए प्रति फीट। वापस मैं मेरा प्रयास करूंगा कि दूध का भाव भी सात रुपए फीट तक जाए और ये सभी किसानों के जो भाव की जो फसलें हैं इनका भाव किसानों को दिलाने का प्रयास करूंगा और उनका मार्ग व्यवस्थित करूंगा और किसानों के हाथ मजबूत करूंगा।
लेकिन चौहान साहब, कांग्रेस में ऐसा कहा जाता है कि सबसे बड़ी परीक्षा जो होती है वो टिकट लाना होती है। इस टिकट की राह में कई टेंशन भी हैं, कई ऐसे बागी नाम हैं, कई ऐसे पुराने नेता हैं जो कि आपकी राह में रोड़ा भी बन सकते हैं। क्या इसे लेकर कोई रणनीति है कि वाकई में कांग्रेस पार्टी में एक निष्ठावान, एक ज़मीनी कार्यकर्ता और कई बरसों से पार्टी का झंडा उठाते आए एक आम कार्यकर्ता की भी सुनवाई होगी और टिकट आपके घर तक पहुंचेगा, यानी कि मौका कांग्रेस पार्टी आपको भी देगी? मैं बात कर रहा हूं बघेल परिवार की, जो लगातार परंपरागत रूप से इस सीट पर अपना कब्जा या कहा जाए अपना हक मानता आया है। क्या लगता है कि ऐसे कई बड़े लोग हैं जो चुनौती दे सकते हैं आप जैसे कार्यकर्ता?
नहीं, मुझे कोई चुनौती नहीं है। मुझे मेरे नेता आदरणीय Kamalnath जी और प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री आदरणीय दिग्विजय सिंह जी, राष्ट्रीय नेता हमारी सोनिया गांधी जी और हमारे राहुल गांधी जी, हमें आदरणीय हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने विश्वास जताया है। हम लोगों की मीटिंग लेगी। हमारा जो सर्वे आ रहा है, सर्वे टीम चल रही है, सर्वे टीम में जिस किसी भी भाई का नाम आएगा और सर्वे में जनता निर्णय निर्णय लेगी कि किसे टिकट देना किसे नहीं देना। ईमानदारी से पूर्णतः पालन होगा और जिसे भी सर्वे का नाम आएगा उसमें टिकट दिया जाएगा, वो कांग्रेस का उम्मीदवार होगा और कांग्रेस की ओर से विधायक बनेगा।
क्या आप विकल्प के रास्ते खुले रखेंगे? यदि भविष्य में ऐसे कोई हालात बनते हैं तो क्या कौन सी राह आप चुनेंगे? क्योंकि इंदौर दुग्ध संघ की जब बात आई थी तब यही तंवरसिंह चौहान जी का नाम जो है आगे लाया गया था, लेकिन रातों रात जो है नया चेहरा, नया प्रत्याशी आपके सामने खड़ा कर दिया गया। हालांकि आपने पार्टी के प्रति निष्ठा बनाए रखी, सरकार की नीति के मुताबिक आप चले और पार्टी का झंडा उठाते चले गए, हाल बाद में आपको प्रदेश का अध्यक्ष बनाया गया। अब क्या लगता है ऐसी स्थिति में आपके लिए क्या विकल्प खुले रहेंगे?
आदरणीय हमारे प्रदेश के मुखिया Kamalnath जी द्वारा जब हमें इंदौर हाईकोर्ट से याचिका लगाई थी, विगत चार पाँच साल से इंदौर दुग्ध संघ के चुनाव नहीं हो रहे थे, पेंडिंग थे। हमारी याचिका में निर्णय हुआ कि चुनाव कराया जाए। प्रदेश के मुखिया Kamalnath जी ने मुझे भोपाल बुलाया, चुनाव कराने की तैयारी करी गई, मुझे जवाबदारी दी गई। हमें बारह में से दस डायरेक्टर कांग्रेस के चुन के लेके आए। उसमें से एंड समय पे जब सुबह फॉर्म भरने के समय मैंने फॉर्म भर दिया था, निर्देश आए कि पार्टी की ओर से अधिकृत प्रत्याशी भाई दूसरे को मोती सिंह जी पटेल को कर दिया गया है। मैंने तत्काल बिना विलंब करते हुए एक क्षण में Kamalnath जी से बात करी, उन्होंने मुझे आश्वासित किया तंवर सिंह जी पार्टी की ओर से इन्हें अधिकृत किया गया है। मैंने तत्काल अपना फॉर्म विड्रॉल किया एवं पार्टी का सम्मान रखते हुए हमारे भाई मोती सिंह जी पटेल को इंदौर दुग्ध संघ का अध्यक्ष बनाया। इन सारी बातों को ध्यान रखते हुए हमारे प्रदेश के मुखिया आदरणीय Kamalnath जी ने जब मेरा ये त्याग का मुद्दा आया, उन्होंने मुझे तत्काल ही तीन दिन बाद ही पूरे मध्य प्रदेश दुग्ध महासंघ का चेयरमैन बनाया। मैं उनका हृदय से आभार मानता हूं कि उन्होंने मुझे इतनी बड़ी जवाबदारी दी। आगे भी वो मुझे जो जवाबदारी देंगे उसका ईमानदारी और निष्ठा से पालन करूंगा और कांग्रेस पार्टी का धन्यवाद दूंगा।
अच्छा, तंवर सिंह जी ये बताइए कि जो हालात कांग्रेस के हैं कुछ ऐसे ही हाल बीजेपी के भी नजर आते हैं। वहां पर मनोज चौधरी जी के सामने पूर्व मंत्री दीपक जोशी जी का जो रूठ जाना है वो कहीं ना कहीं मुसीबत का सबब बनता दिखाई दे रहा है। क्या आपको लगता है कि दीपक जोशी जी यदि नाराज रहे तो उसका नुकसान बीजेपी को होगा और फायदा सीधे सीधे कांग्रेस पार्टी को मिल जाएगा?
ये बात जो आपने मुद्दा उठाया बहुत सटीक मुद्दा है। आने वाले समय में विगत पचास साठ वर्ष से दीपक जोशी जी के पिताजी आदरणीय कैलाश जोशी जी प्रदेश के मुखिया मुख्यमंत्री थे, वो राजनीति के संत थे, जीवन भर उन्होंने पार्टी की सेवा की। दीपक जोशी जी भी विगत दस साल से मंत्री थे, उन्होंने भी पार्टी हित में और हमारे हाटपिपलिया में काफ़ी काम कराए हैं। उनको छल तो दुख तो हो रहा है, क्योंकि आज यदि नए उम्मीदवार को यह मौका देगा और वो पार्टी का चुनाव जीतता है तो वो क्या करेंगे, सोचने का विचार है। यह उनके लिए उनका विचारणीय प्रश्न है कि आगे वो क्या कदम उठाते हैं, क्योंकि मैंने आपके चैनलों के माध्यम से ही सुना है कि उन्होंने विकल्प खुले रखने की बात कही है। दीपक जोशी जी क्या निर्णय लेंगे ये आने वाले भविष्य समय बताएगा।
लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि हमें कांग्रेस पार्टी को पूर्ण जोर फायदा हुआ होगा और कांग्रेस पार्टी भारी बहुमतों से विजयी होकर मध्य प्रदेश में एक बार फिर पुनः Kamalnath जी के नेतृत्व में मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनाएंगी।
एक आखिरी सवाल, हाटपिपलिया से आपको यदि कांग्रेस ने टिकट दिया तो मनोज चौधरी को कितने वोटों से हराने का दावा करते हैं और आपकी जीत का मंत्र क्या हो?
यदि मुझे पार्टी ने टिकट दिया और मुझे मेरी जीत का मंत्र यह है कि मैं किसानों के दिल से जुड़ा हुआ हूं। जो व्यक्ति दिल से जुड़ा हुआ है उसे कोई छल फरेब या धोखा नहीं दे सकता। मैं हमारे आशीर्वाददाताओं से विगत 30-35 सालों से जनता से आज भी विगत भारतीय जनता पार्टी की सरकार में अन्य पदों पर चुन के गया हूं। तो ये लोगों का परिणाम है कि निर्वाचन के जो प्रक्रिया होती है उसमें मुझे जनता ने पसंद किया और आने वाले समय में भी यदि पार्टी मुझे टिकट देगी तो मेरी जनता पे मेरी भगवान है, पूर्ण विश्वास है कि मुझे हजारों मतों से विजयी कर मध्य प्रदेश की विधानसभा में भेजेगी और कांग्रेस की सरकार Kamalnath जी के नेतृत्व में बनाएंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे खास बातचीत के लिए। नेताजी हैं तो जीत का दावा भी बड़ा बुलंद है और उनके इरादे भी जो हैं यहाँ पर तेज तर्रार हैं। देखना होगा कि किसान बहुल इस विधानसभा सीट को लेकर क्या सियासी समीकरण आने वाले दिनों में बनते हैं और जिस तरह से तमाम राजनीतिक दलों ने अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं, ऐसे में तंवरसिंह चौहान का ये जो नाम लगातार चर्चाओं का विषय बना हुआ है, ये कैसे Kamalnath के कानों तक पहुंचता है और क्या वाकई में कांग्रेस पार्टी हाटपिपलिया में बीजेपी को मात दे पाती है। सब कुछ आने वाले कल में साफ हो जाएगा, लेकिन फिलहाल इतना जरूर है कि जनता यहां पर जनार्दन यानी कि जज की भूमिका में है। कोरोना संक्रमण काल के बीच मतदान का प्रतिशत और मतदान का नजरिया दोनों ही बदलने वाला है। ऐसे में ये अग्नि परीक्षा बहुत दिलचस्प मोड़ पर आकर फिलहाल खड़ी नजर आती है। एमपी न्यूज के इस स्पेशल सेगमेंट में फिलहाल इतना ही। वीडियो जर्नलिस्ट अरुण यादव के साथ महेंद्र सिंह, MP news.